Hi guys, welcome to Creating Wealth. तो देख लेते हैं कि आज कौन कौन सी कंपनीज अपने रिजल्ट जो है पोस्ट करने वाली हैं, जिसमें बात करें Kesoram industry, Banaras Beads limited, Federal Bank, Gujarat lease financing, Bank of Maharashtra, Poddar pigments, SVP global textile, tin plate company and Vardhman acrylics, Angel One, JSW Ispat. इन सारी कंपनीज में आपको जो है ध्यान रखना चाहिए कुछ स्टॉक्स के ऊपर जिनके रिजल्ट बेहतर आते हुए इस बार दिख सकते हैं, जिसमें अगर बात करें एंजल ब्रोकिंग, रिजल्ट इस बार भी इनके अच्छे आते हुए दिख सकते हैं। वर्धमान एक्रिलिक्स और एसवीपी ग्लोबल टेक्सटाइल, इस पे भी नज़र रखनी चाहिए। और साथ के साथ ये भी देखना चाहिए कि बैंकिंग सेक्टर के रिजल्ट्स कैसे आ रहे हैं, क्या उनमें जो है उस तरीके की हिसाब किताब दिख रहा है जिस तरीके से उन स्टॉक्स के अंदर जो है तेज़ी आ चुकी है, और वो किस तरीके से जो है इस समय एक बिहेवियर शो कर रहे हैं। केसोराम इंडस्ट्री पॉसिबिलिटी है कि कहीं ना कहीं जो है इस बार भी रिजल्ट इसका ख़राब ही आएगा, लेकिन ये काफ़ी समय से एक ही जगह पे जो है ये स्टॉक रुका हुआ है और <coughs> काफ़ी इसमें जो है प्रॉब्लम्स चली रही हैं स्टॉक के अंदर। तो मेनली इनमें जो है नज़र रखने वाले दो चार ही स्टॉक्स हैं, जिसमें एंजल वन की अगर बात करें, वर्धमान एक्रिलिक्स की अगर बात करें, और पिगमेंट सेक्टर से रिलेटेड भी स्टॉक का रिजल्ट आने वाला है। तो यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा पता लगेगा कि पिगमेंट सेक्टर का हाल क्या है, पोदार पिगमेंट का जो है रिजल्ट आने वाला है। तो फोकस में क्या है कि आपका यहाँ पे केमिकल सेक्टर से रिलेटेड एक जो है स्टॉक है, टेक्सटाइल सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक है, मेटल सेक्टर से भी रिलेटेड स्टॉक है, और आपका जो है ये ब्रोकिंग फर्म से भी रिलेटेड स्टॉक है, बैंकिंग सेक्टर से भी रिलेटेड स्टॉक है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको थोड़ा सा सेक्टोरियल स्टॉक्स के जो है रिजल्ट देखने को मिलेंगे, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा एक अंदाज़ा लग सकता है कि इनके सेक्टर के स्टॉक्स के कैसे रिजल्ट जो है आते हुए दिख सकते हैं। तो थोड़ा फोकस रखना चाहिए और थोड़ा जो है एक तरीके से माइन्यूटली आपको चेक करना चाहिए रिजल्ट। तो फोकस मैंने आपको बता ही दिया किन किन स्टॉक्स पे जो है आपको रखना चाहिए। तो फिर मिलते हैं, जैसे ही इन स्टॉक्स के जो है रिजल्ट आएंगे, जो रिजल्ट थोड़ा बेहतर होगा पॉसिबिलिटी रखूँगा कि वो जो है मैं आपके सामने पोस्ट कर पाऊँ और उसके बारे में जो है बता पाऊँ। Thank you for watching this video.